हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको कलत्र राशियों के बारे में बताऊंगा कि कलत्र राशि से विवाह करें तो वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, ऐसा हमारे ज्योतिष शास्त्र में लिखा हुआ है। तो सबसे पहले तो यह समझें कि कलत्र का अर्थ क्या होता है। कलत्र का अर्थ होता है पत्नी, भार्या। आपकी जो कुंडली है उसमें सप्तम भाव, यहाँ पर देखें आप सप्तम भाव को, कुंडली भी दिख रही है, सप्तम भाव भी दिख रहा है। तो ये जो सप्तम भाव है यह फिक्स है, इस भाव का नाम यही कहलाता है। यहाँ पर कोई भी अंक हो सकता है। तो सप्तम भाव जो होता है उसे कलत्र भाव कहते हैं। और आज मैं आपको तीन सूत्र बताने वाला हूँ। तो कलत्र राशियां निकल कर आएगी और उनसे विवाह करते हैं, ऐसी राशि से विवाह करते हैं आप, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, तो लाभ वाली स्थिति रहती है, वैवाहिक जीवन अच्छा रहता है, ऐसा हमारे ज्योतिष शास्त्र में लिखा है। तो ये राशियां कैसे निकल कर आएगी, सूत्र द्वारा कैसे समझेंगे, आज मैं बताऊंगा। सबसे पहले तो आप यह समझें कि इससे पूर्व भी मैंने विवाह से संबंधित बहुत सारी जानकारियां दी है। ऐसे दर्शक जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो यहाँ पर नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि जो भी जानकारियाँ आने वाले समय में मेरे द्वारा दी जाएगी आप तक समय पर पहुँच पाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो शेयर भी अवश्य करें। तो ये कलत्र राशियाँ कैसे निकलती है? सबसे पहला सूत्र, आपको अपनी कुंडली में सप्तम भाव को देखना पड़ेगा। सप्तम भाव को देखें, वहां पर क्या अंक लिखा हुआ है, और सप्तम भाव के स्वामी को देखना पड़ेगा कि सप्तम भाव में जो राशि लिखी हुई है उसका स्वामी कौन है। देखें आप ध्यान से, यहाँ पर सप्तम भाव को आपको दिख रहा है सप्तम भाव, वहां पर कोई न कोई अंक लिखा हुआ होगा, वहां कोई ग्रह बैठा है उसे नहीं देखना है। सप्तम भाव में क्या राशि लिखी हुई है, उसका स्वामी कौन है। अब आपको नवमांश कुंडली भी देखनी पड़ेगी, डी नाइन चार्ट, कि सप्तम भाव का स्वामी नवमांश कुंडली में कहाँ पर बैठा हुआ है। अब आप यह कहेंगे कि सप्तम भाव के स्वामी को कैसे पहचानें, तो मैं पूर्व में भी जानकारी दे चुका हूं। और इस कुंडली के ऊपर आप देखेंगे कि सभी राशियां लिखी हुई है, उनके स्वामी लिखे हुए हैं। तो ध्यान से देखें पूरे चार्ट को और सप्तम भाव में राशि देखें क्या राशि लिखी हुई है। जैसे मान लीजिए आपकी कुंडली में सप्तम भाव में पाँच का अंक लिखा हुआ है, तो पाँच का अंक यहाँ पर इस चार्ट में देखेंगे तो उसका स्वामी कौन हुआ? सूर्य। सिंह राशि होती है पाँच नंबर। तो ऐसे समझना है और उस सूर्य को नवमांश कुंडली में देखना है। पहला सूत्र, सबसे पहला सूत्र, तीन सूत्र हैं पूरे समझें। तो सबसे पहले सूत्र में आपको देखना पड़ेगा कि सप्तम भाव का स्वामी नवमांश कुंडली में कहाँ पर बैठा हुआ है, जिस राशि पर बैठा हुआ है उस राशि से विवाह करें तो शुभ रहेगा। और यदि उस राशि का जो स्वामी है उसकी अन्य कोई राशि है तो उसे भी अवश्य देखें। जैसे मंगल की दो राशियां हैं, बुध की दो राशियां हैं, शुक्र की दो राशियां हैं, यहाँ पर देखें आप। शनि की दो राशियां हैं, गुरु की दो राशियां हैं, सूर्य की केवल एक राशि है, चंद्रमा की एक राशि है, मंगल की मेष और वृश्चिक राशि है, बुध की आप देखेंगे मिथुन कन्या, शुक्र की वृषभ तुला, शनि की मकर कुंभ, गुरु की धनु और मीन, ये दो राशियां होती है। तो सभी जो ग्रह हैं उनकी दो दो राशियां हैं, केवल सूर्य चंद्रमा की एक एक राशि है। तो सप्तम का स्वामी मान लीजिए सूर्य है और वह नवमांश कुंडली में धनु राशि पर बैठा हुआ है, तो वहां पर आपको धनु राशि और मीन राशि दोनों कलत्र राशियां लेनी होगी और उनमें से कोई एक राशि से यदि आप विवाह करते हैं, क्योंकि लड़का तो एक ही आएगा आपके सामने, उसकी राशि यदि धनु हो मीन हो तो विवाह करना शुभ रहेगा। लेकिन पूरा वीडियो ध्यान से देखें, अंत में महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा, क्योंकि मूल बात वहीं छुपी हुई है। तो वीडियो पूरा देखें। दूसरा सूत्र समझें कि सप्तम भाव में क्या राशि लिखी हुई है। आपकी जो कुंडली है, चाहे लड़का लड़की कोई भी हो सकता है, अपनी कुंडली खोले देखे सप्तम भाव में क्या राशि लिखी हुई है, उसका स्वामी कौन है, उसकी उच्च राशि से भी आप विवाह कर सकते हैं। यह सूत्र मैं पूर्व में भी बता चुका हूं। उसमें मैंने यह बताया है कि सप्तम भाव में जो राशि लिखी हुई है उसकी उच्च या नीच राशि से विवाह का योग बनता है। लेकिन यहाँ पर आपको यह समझना है कि सप्तम भाव में जो ग्रह है उसकी उच्च और नीच राशि कौन सी है। जैसे मान लीजिए सूर्य है सप्तम का, सप्तम में पाँच का अंक लिखा हुआ है, तो सप्तम का स्वामी कौन हुआ? सूर्य। और सूर्य की उच्च राशि कौन सी होती है? मेष। चंद्रमा की वृषभ होती है। इसी प्रकार से मंगल की मकर राशि उच्च की होती है, बुध की कन्या राशि उच्च की छः नंबर। उसके बाद गुरु को देखें तो कर्क राशि, शुक्र को देखें तो मीन राशि, शनि की तुला राशि। तो इन सात ग्रहों को देखना है, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि। यही तो हैं, इन्हीं इन्हीं की तो राशियां होती है। राहु केतु की कोई राशि नहीं होती है।
तो आपको समझना पड़ेगा दूसरा सूत्र कि सप्तम भाव में जो राशि लिखी हुई है, सप्तम भाव का स्वामी कौन है पता लग जाएगा, और उसकी उच्च राशि से, उस ग्रह की उच्च राशि से आप विवाह करें तब भी शुभ स्थिति रहती है। और नीच राशि से भी कर सकते हैं यदि वह आपकी राशि की मित्र है। तो इन तीनों सूत्रों में एक बात और ध्यान में रखनी है विशेष, जो मैं लास्ट में बताने वाला हूं, अभी बता देता हूं कि मित्र राशि भी होनी अति आवश्यक है। यदि मित्र राशि नहीं होगी तो समस्या रहेगी, तो इस बात को भी अवश्य समझें। बिना इसको समझे विवाह ना करें। आपकी जो राशि है उसकी मित्र राशियां, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था मित्र राशियों का चार्ट कि मेष, कर्क, सिंह, ध्यान से सुने, मेष, कर्क, सिंह, वृश्चिक, धनु, मीन, ये छह राशियां आपस में मित्र है। इसको आप समझ लें, इसमें कोई दोष नहीं लगता है। इसी प्र, इसी प्रकार से दूसरी स्थिति है वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, मकर और कुंभ, ये छह राशियां आपस में मित्र है, तो इसे भी समझें। और सूर्य की जो सिंह राशि है और कन्या राशि बुध की, ये आपस में मित्र हैं। इसको भी थोड़ा अलग तरीके से समझ लें कि सूर्य बुध की राशि पर दिक्कत नहीं देता है, तो सूर्य बुध आपस में मित्र हैं, तो सिंह राशि की का विवाह मिथुन और कन्या से करें तो कोई हर्ज वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दूसरी कलत्र राशि निकलकर कौन से कौन सी आई? सप्तम भाव में जो राशि लिखी हुई है उसका स्वामी कौन है, उसकी उच्च राशि से भी आप विवाह करें, वह कलत्र राशि निकल कर आई। और तीसरा सूत्र, अंतिम सूत्र, आप यह देखें कि नवमांश कुंडली में सप्तम भाव में क्या राशि लिखी हुई है। यदि वह आपकी राशि से मित्रता रखती है तो उससे भी विवाह कर सकते हैं। तो ये तीन प्रकार की स्थितियां आज आपने समझी कलत्र राशियों वाली। सबसे पहला सूत्र वापस रिपीट कर देता हूं। आपकी कुंडली में सप्तम भाव का जो स्वामी है नवमांश कुंडली में कहाँ पर बैठा हुआ है उसे देखें। जिस राशि पर बैठा हुआ है उससे विवाह करना शुभ रहेगा, वही कलत्र राशि कहलाएगी। और यदि उस ग्रह की अन्य कोई राशि है तो उससे भी विवाह कर सकते हैं, लेकिन सूर्य चंद्रमा की राशि पर बैठा हुआ है तो उनकी तो एक ही राशि होती है। जैसे सप्तम का स्वामी मान लीजिए किसी की मेष लग्न की कुंडली है और सप्तम भाव में सात का अंक लिखा हुआ है लग्न कुंडली में, और शुक्र सप्तम का स्वामी हुआ, यदि वह नवमांश कुंडली में कर्क या सिंह राशि पर बैठा हुआ है तो ऐसी स्थिति में या तो कर्क से विवाह करें, कर्क पे बैठा हुआ है, या सिंह पर बैठा हुआ है तो सिंह राशि से विवाह करें तो शुभ रहता है। लेकिन उस राशि की मित्रता आपकी राशि के साथ होनी भी चाहिए, नहीं तो आप दूसरे सूत्र को देखें।
दूसरा सूत्र कि सप्तम भाव, लग्न कुंडली में देखें कि सप्तम भाव में कौन सी राशि लिखी हुई है, उसके स्वामी की उच्च राशि कौन सी है, उससे विवाह कर सकते हैं। और मैंने तो आपको बताया कि यदि नीच राशि है उस स्वामी की और वह भी यदि आपकी राशि से मित्रता खाती है तब भी विवाह कर सकते हैं। और तीसरी स्थिति, नवमांश कुंडली में सप्तम भाव को देखें। नवमांश जो कुंडली है उसके सप्तम भाव को देख लें, वहां पर जो अंक लिखा हुआ है, जो राशि लिखी हुई है, उससे भी विवाह कर सकते हैं यदि वह आपकी राशि से मित्रता रखती है तभी करना चाहिए। तो इस सूत्र को पूरा तभी समझें जब राशि मित्रता भी इसमें आ जाए। सूत्र तो ज्योतिष शास्त्र में लिख दिए, लेकिन वहां पर राशि मित्रता भी देखनी पड़ेगी, क्योंकि विद्वानों ने सूत्र तो लिखे हैं लेकिन उन्होंने उसको आगे समझाया नहीं। कारण यह कि वे पूर्व में ही समझा चुके होते हैं पुस्तक में कि राशि मित्रता भी अवश्य देखनी चाहिए। तो बिना राशि मित्रता देखे कभी भी विवाह ना करें, इस बात को भी समझ लें। और यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो शेयर अवश्य करें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो सभी जानकारियाँ समय पर मिल पाएगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।